अब देर इस्टुएंट्स इस यूनिट्स एन मेजरेमेंट में अब भॉल्यूम को कॉंसेप्ट देखें बॉल्यूम कॉंसेप्ट अगर के लियर है तो आपको यहाँ डेंसिटी कॉंसेट भी आपको देखना पड़ेगा बेटे डेंसिटी रो को लिखा जाता है और अब मेरे क्लास में यह मत बोलो कि डेंसिटी इसकल्टु मास पर इनुट भोल लो नहीं बेटा इस फर्मुले से कुछ पता नहीं चलता कि मास पर इन भोल्यूम क्या कहना चाह रहा है अगर मैं आपसे कोस्टन करूं भोल डेंसिटी अफ गैस डेंसिटी अफ लिक्विड और डेंसिटी आफ सॉलिड का ओर्डर क्या है गैस का डेंसिटी जदा होता है कि लिक्विड का डेंसिटी जदा होता है कि सॉलिड का डेंसिटी जदा होता है आप फस जाओगे बेटा परिसानी में इसलिए अभी आप स्टार्ट कर रहे हो अपना लाइफ कभी फर्मुला में अपनी जिन्दगी को मत फसाओ फर्मुला कहां से आया इसमें आप लाके खड़ा करो मैं हर चीज आपको मैंने बता दिया है कि नेचर में जाकर हम सारे फर्मुला को प्रूब करेगे थम चले नेचर में बोल्लूम कॉंसेट में भी और डेंसिटी कॉंसेट में भी बोल्लूम आप क्या पढ़े हो बोल्लूम इकोल टू लेंथ इन्टू ब्रेथ इन्टू हाइट क्या सेंस आती है बेटा लेंथ ब्रेथ हाइट करने से क्या आ गया मीटर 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 करोगे क्यूबिक मीटर आ जाएगा सेंटी मीटर सेंटी मीटर सेंटी मीटर करोगे क्यूबिक सेंटी मीटर आ जाएगा बेटा मतलब क्या निकला नहीं कुछ भी नहीं निकला केवल आपने length, height बच्पन से पढ़ते ही आ रहे हो multiply कर दिये अब यही जब आप J.E. में जाओगे, medical में जाओगे तो आपको volume concepts पर आपसे जवाब मांग लेगा क्या आपको volume का concept है या नहीं है या density का concept है या नहीं है अब आपको पूछे हैं कि बताओ volume बनता कैसे है यह height का क्या sense है length के साथ और breath के साथ तो आपकी परिशानी बढ़ जाएगी तो आप volume concept में क्या है सुनो अब इस तीनों पारामीटर में से किसी दो पारामीटर को पले चूल लो चूना उससे area बना लो दो पारामीटर पारामीटर में लिख रहा हूँ select करो इससे आप area बनाओ area पले बना लो suppose length और breath इसको मैंने दो पारामीटर बना ली इसको घेर लो इससे क्या बन गया वेड़िया area इंटू क्या गए height clear अब उसके बाद मैं rule बना रहा हूँ जिस पारामीटर को भी आप दो select किये हो उसको area बनाए हो बना ली area तिसरा जो बचा हुआ है जैसे यहां height वाइ इस area पर 90 degree का angle बनाएगा उस यह जो height है perpendicular to this area होगा यह height perpendicular to this area होना ही है अगर आप breath और height पकड़कर area बनाते हो तो length को B और S से बने वाले area में perpendicular होना ही पड़ेगा अगर आप L और H से मिलकर आप area बनाते हो तो breath को L और S से बने वाले area में perpendicular होना ही पड़ेगा तभी volume बनेगा भाई मेरे भाई तभी volume बनेगा अभी एक concept मैं दे रहा हूँ, अभी length और breath लेकर के चले जाओ, इसे area बनाओ और height देखो, इस area पर ये height perpendicular है या नहीं, इस area और height के बीच में 90 degree का angle बनेगा, तभी आप इस area को, ये area A है और इस area को multiply करोगे, तब volume आपका बनेगा, तो क्या concept बना, जो भी area बनने जारा असर, उस area को ले लेंगे, और third parameter जो बनेगा, वो third parameter उस area पर 90 degree का angle बनेगा, तब उसके बाद देखिए, इस area को 90 degree वाला जो parameter है, उससे multiply करोगे, तब ये volume बनेगा बेटा, volume बनेगा, इस पर काफी बवाल वाल question, बड़े बड़े question बनते volume बराबर length into breath into height नहीं होता है बेटा, चलिए volume बना के धर दिया मैंने, भी फूर volume या लिक हो गए, आप यहां से concept दे रहा हूं, देखो, ये, एक glass लिया, जी, इससे पर एरिया बना ओ, देखो area बना रहा हूं, ये, circular area बना दिया, और गज्जव सर, ये circular area बना दिया, इसक अगर आ रहा है, तो देखो, पाय रिसकार हो गया, आर इसकार हो गया, length into breath हो गया, area का sense ले लिया, area हो गया सर, अब देखो, इस area में, glass में water डालो, देखो, ये area हो गई, साब, ये area, ऐसा, ऐसा area, height तक ले जाओ, height तक ले जाओ, ये height है आपका, center to center, यहाँ center बना लो ये, ये आपका आगया, बहुत सुन्दर सर, ये center और इस center के बीच आपका ये height आगया, यहाँ से क्या करोगे, ये area, ये area कहां तक ले जाओगे, इस area को, आप height h तक बना दो, एकदम बना दिया सर, बना दिया area, सारे area, देख लिए, ये area, ये area, ये area, ये area, कहां तक ले गया भी या, देख लिजे, ये माल ले जाओगे, आपको यहाँ से यहाँ तक गए हो, ये area, ये area, ये area, सारे area को up to height तक जोड़ दो, जोड़ दो भईया, ये area यहाँ गया, ये area यहाँ गया, ये area यहाँ गया, य अगर आप समझ में नहीं आया तो इस एरिया को यहां तक पहुंचा रहे हो तो यह एरिया हो गया यहां तक आपका हाइट डी मान लो अब यहां से यहां तक का हाइट फिर डी मान लो यहां से यहां तक का हाइट डी मान लो यहां से तक का हाइट को फिर डी मान लो बराबर ब फिर आगे बढ़िये area into d आ गया फिर आगे बढ़िये area into d आ गया क्या हो गया यह area को मन लोगे deep देखो d plus d plus d plus d बच जाएगा d plus d plus d plus d बच जाएगा a into आपका h आ गया यही आपका क्या है बताइए आपका volume का sense क्या है सर जब मैंने water दी तो देखो यह area आपका horizontal है water गिराते हो vertically वाटर गिराते हो vertically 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 गिराए साब यह क्या हुआ area सबसे पहले water इर्या को भिंग होता है पहले expansion होता है पाने गिराओ glass में पहले expand करेगा expansion हुआ यह हुआ हाँ सर कैसे गिराया सर वर्टिकली गिराया अब जैसे जैसे गिराते जाते हो ये आपका लेयर बढ़ता जाता है लेयर बढ़ता जाता है लेयर बढ़ता जाता है लेयर बढ़ता जाता है उपर बाग जाता है कैसे बागता है इस एरिया के नॉर्मल भागता है कि कोई और, बताओ, हाइट नॉर्मल पर है कि कोई एरिया के नॉर्मल हाइट जा रहा है कि इधर जा रहा है, ये एरिया देखे, उपर जो बढ़ रहा वाटर का लेवल, उपर जो बढ़ रहा वाटर का लेवल, उपर जो बढ़ रहा वाट ओरिजेंटल उस पर वाटर का लेयर क्या हो गया आपको वर्टिकली उपर की और बढ़ रहा है एच के डिरेक्शन में कहा तक बढ़ा अप्टू एच बढ़ा जिसको मैंने एडी प्लस एडी प्लस एडी प्लस एडी का यह समुचे जोड़ दोगे तो एइंटू एच आ गया यह बोल्लूम हो गया आपको यह दिमाग में रखना है कि एरिया जिसका भी बनाते हो उस पर जो थर्ड परामीटर है इस एरिया पर नॉर्मल होगा इसी डिरेक्शन से आपका लिक्वीड आया जिसको भी इंट्री देना हो इसी डिरेक्शन से बढ़ेगा यही एच के डिर है के लिक्वीड है लिक्वीड को पुछ नहीं करना आया है नेचर में ड्रेर्ट थी तर प्लेटफॉर्म पर प्यासा इंसंत्य। ट्रेन की रा में खड़ा है सिनारियो बनाईए उसके पास गलास नहीं है प्यासा है नल के पास गया क्या करता है पानी पले वो बरतन बनाता है कॉंटेनर बनाता है ऐसे पानी नहीं पीता है अगर मूँ भी लगाएगा ना तो container बनाएगा हां container बनाएगा यानि पानी का existence पानी का liquid का existence बरतन में हैं पानी बरतन में ही रह सकते हैं अब बरतन का आकार किसी भी बरतन में जाए पानी चम्मच में चला जाए चम्मच का आकार फिक्स है पानी का आकार फिक्स नहीं है पानी को हर हालत में देख लो बरतन मेंने बना लिया पानी अट गया पानी की लिया पानी को बरतन में जाना ही होगा पानी का existence बरतन में है पानी ऐसे खूला नहीं रह सकता है solid नहीं है ज़्यादा नहीं बुलूँगा मैं nature में जाके बता आप बात करूँगा water, liquid, fluid जिसमें बहाओ है जिसमें flow है वो fluid है वो सर बरतन में ही रहेगा for example, दूद आपके ममा दूद लेती होगी सबसे पहले बरतन लेके जाती होगी क्यों? चांती है बरतन में दूद रहेगा यानि liquid को रहना कहा है बरतन में बात समझेगा दूसरा तेल, आयल कहा है बरतन में किसी चीज़ को नापा जाता है देखे नापा जाता है तो बरतन से नापा जाता है दूद में देखिएगा लिखा हुआ है एक लिटर एक लिटर क्या? दूद नापा किसे? बरतन से बरतन से नापा liquid कहा है? बरतन में नापा किसने? बरतन में कितना नापा? एक लिटर एक लिटर क्या है फिर समझेगा एक लिटर क्या है सर लिटर यूनीट आफ लिक्वीड है नापा किसने बरतन ने यहां एक लिटर लिखा हुआ मिलेगा एक लिटर यहां पर लिखा हुआ मिलेगा एक लिटर यहां लिखा हुआ बरतन में मिलेगा एक लिटर थम्स अप थम्स अप लिखावा मिलेगा साम थम्स अप लिखावा मिलेगा एक लिटर का लिखावा मिलेगा दो लिटर का लिखावा मिलेगा तीन लिटर का लिखावा क्या है यहां सर लिक्विट कहां रहा रहा है बरतन में कहां रहा है बरतन में बरतन तो सर सॉल थाम सब सारे लिक्विड है, लिक्विड का यूनिट नोट कर दिजेगा, लिक्विड का यूनिट लीटर, लिक्विड है बरतन में, बरतन का यूनिट, लिक्विड का यूनिट, लीटर, लिक्विड का है, बरतन में, बराबर, लीटर बराबर, कितना, वन लीटर, नमबर और यूनिट, नमबर वन यूनिट लिटर, नमबर और यूनिट बोलने से क्या होगा, सर फिजिकल क्वांटिटी बन गया, वो फिजिकल क्वांटिटी क्या है, सर नाम तो लिक्वीड है, लेकिन है क्या हो, हाँ, बरतन में जब कोई चीज अटता है, तो बरतन का क्या होता है solid का क्या होता है सो जल्दी बोलो अठता है अठता है आप रूम में अठते है तो रूम को क्या काते है अठने को क्या काते है अठने को क्या काते है सर बोलूम काते है बोलूम मिलाईए मेरा concept उसका तुरत सर लिक्विड चला गया बरतन के बोलूम में लिक्विड का भॉल्यूम लीटर में लीटर यानि पानी चला गया बरतन में क्योंकि पानी बरतन में ही रह सकता लिक्विड का भॉल्यूम बराबर बरतन का भॉल्यूम लिक्विड का भॉल्यूम बराबर कॉंटेनर का भॉल्यूम नोट किया जाए volume of volume of liquid equal to volume of container किसका जिस container में liquid गया है फोर एक्जाम तो आप अगर hand से बरतन बनाया है यह hand का volume निकाल लिजे अब पानी भर देजे पानी का volume बरतन का बरावर ग्लास में डालिए ग्लास का भर लो अब पानी का भर लो बरावर चमच में डाल देजे चमच का भर लो liquid का भर लो बरावर container बड़ा container में डाल देजे क्या हो ले कहाँ पानी कहा रहता है सर टैंकी में टैंकी का volume ले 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 लेजे लिक्विट का भुल्म बरावर क्या हूँ सर पानी अट रहा बरतन में बरतन का जो अकार होगा बरतन का जो भुल्म होगा उसी का सेप ले लेता है लिक्वीड लिक्वीड उसी का सेप लेता है इसलिए आज के बाद सब को छोड़ दो concept था मेरे देना मेरा काम liquid का भुल्लूम बरावर container का भुल्लूम कारण liquid जिस बरतन में गया उसी बरतन का भुल्लूम ले लेगा उसी बरतन का आकार ले लेगा उसी बरतन का सेप ले लेगा यही एक पानी सर हैंड में था आइस को ग्लास में डाल दीजेगा तो पहले हैंड के आकार में था अब ग्लास के आकार में आ जाएगा यही काम कहना था और कुछ नहीं क्लियर हो गया मौसुन दरसन आगे देखिए तो अब क्या करें अब एक लीटर तो मैं समझ गया कि भोल्लूम आप लिक्विड एक लीटर है बराबर भोल्लूम आप कॉंटेनर लेना है कॉंटेनर लेना है इसका मतलब लिक्विड चला गया कॉंटेनर में तूरत जैसे ही लिक्विड दिया लीटर दिया लिक्विड बोलोगे और जैसे ही container में गया तो container का अलग unit होता है liquid का अलग unit होता है liquid का unit liter है अग container का unit जल्दी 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 सर container तो solid है solid को length into breath into height कहते हैं गज़र सर liquid science ने 1 decimeter माना है liquid ने length को sorry मुझे निकल गया length को science ने 1 decimeter माना है width को science ने 1 decimeter माना है height को science ने 1 decimeter माना है माना है एजुंड है इसका मतलब एक liter बरावर एक डेसिमीटर का होल क्यों ये तै कर लिजे अब काम खतम क्यों बना समझ में आ गया अब आगे कनभरजन देखिए अब कोश्चन दिया एक लीटर तो हो मच मिली लीटर इसका क्या मतलब एक मिली लीटर तो कितना लीटर इसका क्या मतलब एक सेंटी लीटर तो लीटर इसका क्या मतलब एक डेसी लीटर तो कितना लीटर इसका क्या मतलब एक डेसी लीटर तो कितना लीटर इसका क्या मतलब ए एक डेका लीटर, कितना लीटर, इसका क्या मतलब हुआ, एक किलो लीटर, कितना लीटर, इसका क्या मतलब हुआ, मतलब, सर यह liquid to liquid है सर, गज्जा, बरतन में नहीं गया, not going into the बरतन, not going into container, अभी तक यह container में नहीं गया है, लिक्विड से लिक्विड की ही बात किया जा रहा है बहुत सुन्दर सर्थ इसका मतलब लिक्विड तो लिक्विड है अराम से समूचा चीज यहां लिखा हुआ है कॉंटेनर में जाएगा बात की बात अभी कुछ नहीं करेंगे करके दे दीजे सर्थ कर के दे दिजे आज कर ही दिजे आज अब ये बोलेगा एक लीटर इक्वल टू कितना सेंटीमीटर का होल क्यू यानि कितना सीसी यानि कितना क्यूबिक सेंटीमीटर जी सर्थ एक मिली लीटर इक्वल टू कितना अराम से समझेगा सीसी सीसी क्यूबिक सेंटीमीटर कितना सीसी सब एकी है कितना होगा है गवडाये गड़े यह रटने की चीज है कितना रटोगे कितना रात दिन मथा पची करोगे यहां आजाईए ना सब के लिए प्रैक्टिस का करवक खेल है सर लिक्विट से लिक्विट गया है यहां लिक्विट से बरतन गया है अब लिक्विट बरतन में चला गया है बरतन का क्या रूल है यह सारे रूल के लिएर होंगे एक liter equal to एक decimeter के whole cube से ही problem बनेगा दोना में अंतर समझ लेज़े यहां के problem में यहां के problem में अंतर समझ लेज़े यहां liquid to liquid है no change बर्तन का रूप नहीं लेंगे यह problem इस rule से नहीं जाएंगे किस rule से जाएगा लीटर से मीलीलीटर जाने के लिए कहा, जल्दी बोलो, लीटर पकड़ो, बेस पकड़ो, मिली लीटर जो, कह स्टेप चड़ रहे हो, एक, दो, तीन, घजब कर दिया सर, आज आपने, पलस तीन, चड़ गया है, लीटर चला गया मिली के गर, लीटर चला गया मिली के गर, चले आगे मुलिए, मिल सेंटी लीटर चला गया लीटर के घर, उतर रहा है सर, एक स्टेप, दो स्टेप, तीन स्टेप, 10 to the power minus 3 आगया सर, चिंता मत किज़ेगा, सेंटी लीटर चला गया लीटर के घर सर, एक स्टेप, दो स्टेप, नीचे उतर आए सर, माइनस 2 आएगा, सर, डेसी लीटर चला गया है लीटर के घर, एक स्टेप नीचे उतरा है, 10 to the power minus 1 आजागा, देका लीटर चला गया लीटर के घर, देका लीटर चला गया, चड़ा है सर, 10 to the power plus 1, कितना देर लगता है सर, किलो लीटर चला गया लीटर के गर किलो लीटर चला गया लीटर के गर कितना आ गया सब एक दो तीन तीनी स्टेप में जाएगा खत्ताम अब ये काम खत्तम समझ में आ गया रूल समझ में आ गया किसर लिक्विड टो लिक्विड रहेगा never go into the container go into this rule इस प्रोब्लेम में देखा या। मजा आ गया। सेंस लेके चलोगे आर्कृडिज का प्रिश्पॉल पढ़ना है इतने इतने प्रॉब्लेम से लिक्विट का और आप लिक्विट को दो फर्मूला में आपने बान लिए। ऐसा साइंस कभी नहीं बनाए बिटा कभी नहीं कॉंसेट में जाईए कभी नहीं डूगिएगा अराम किजिएगा जिंदगी बर सोईएगा बहुत अराम से आज हम कुछ सीखे हैं और हमसे गलती नहीं होगा देख या है सर अब लिक्विड चला गया बरतन में मैं लिख देत लेंद कुना ब्रेथ कुना हाइट तो सर सॉलिट में होता है इसमें लिक्विड में काम इसका मतल्ब लिक्विड चला गया कॉंटेनर रूल क्या है सर वन लीटर है कांट भी चैंस्ट इस रूल से जाईए पहले डेसिमीटर लिख दीजे एक लिखा हुआ है एक लिख सर डेसिमीटर ब्रैकेट में कीजिए 3 कीजिए देखें यहां 3 3 मिला हुआ है सर डेसिमीटर यह रूल है डेसिमीटर को सेंटिमीटर के घर में जाए आंसर आपके कदमों में तो सर जो भी प्रोब्लेम बरतन का बोलेगा डेसिमीटर को पकड़ लिजे और उसके घर चले ज कर देसी मीटर पकड़ का यहां है यहां है और सेंटी मीटर पकड़ का यहां है ज़ग चरण रहा है कितना एक प्रह इस्टेप कर एक प्रहाई सर एक कि स्थेप में 10 पर पावर प्लस वनाता है एक स्टेप, तेट पर प्लस स्टेप, डेसी से सेंटी चड़ा आए सर, प्लस स्टेप, कहां चला गया सर, डेसी चला गया सर, डेसी चला गया सर, होल की उबा गया सर, कता, क्या किया आपना है, डेसी मिटर पकड़ा, डेसी मिटर तो दिखा हुआ है, मीटर का रूल है, तीन स इसे छोड़िये ना हमको तो बोला कि decimeter को centimeter जाना है हर जगर decimeter है power बजा रखा है जो भी power देगा दो देगा तीन देगा चार देगा हमको power से क्या मतला है हम decimeter को अलग कर दिये centimeter में गुज गए decimeter को अलग कर दिये centimeter में गुज गए कि step में कताब कितना आया 10 to the power plus 3 आ जाएगा centimeter का whole cube cc का सकते है plus 3 है cubic centimeter लिख सकते है हर कुछ cc है cc लिख सकते है centimeter cube लिख सकते है cubic centimeter लिख सकते हैं इस इस टैलिव लिख सकते हैं एक liter आज के बाद यह याद रखेगा यहाँ पहुँचा देगा यह सब याद रखने के जोरत नहीं है यह याद रखेगा चलिए सर अब बहुत सुन्दर आ गया बहुत किलियर हो गया चलिए अब क्या हुआ अब बोला सी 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 हो गया सर प्लस थे सर क्यूबिक सेंटीमिटर प्लस थे खतर अब मिली लीटर चला गया सेंटीमिटर के गर सर मिली लीटर कहा है हाँ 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 आपको रूल में जाए सर ये चला गया कहां कहां चला गया देख लेजिए आराम से समझ भी किषिए गा सर यह फिर लिखिड है मिली लिटर सर सेंटीमीटर क्यूब है बरतन में चला गया बरतन का प्रोब्लम है कि तब यहां से ऑन लीटर बरावर 1 डियोटर क्यूब से होगा सर कैसे करें गया सर पले वन लीटर जाएंगे वन लिटर जाएंगे सर मिली लिटर में कनवर्ट करेंगे एकदम सहीवा मिली लिटर में कनवर्ट करेंगे मिली लिटर को फिर हाँ सीसी में जाएंगे सीसी में जाएंगे क्लियर अब ये कैसे बनेगा कोई गवडाने की बात में कोई गवडाने के बात नहीं है, देखे क्या होगा, एक लीटर वरावर, पले मिली लीटर, मिली लीटर डारेक्ट ही जा सकते हैं, एक लीटर वरावर कितना मिली लीटर, एक लीटर वरावर, कितना मिली लीटर, देखें, एक चड़ा, दो चड़ा, तिन चड़ा, अभी तु बरतन में, बरतन का रूल क्या है, एक लिटर बरावर, एक डेसी मीटर का, होल क्यूब है, क्लियर वर, मिली लिटर बता चुके है, एक लिटर, भार देंगे या, मिली लिटर में चला जाएगा, चला जाएगा, चला जाएगा, लेकिन सेंटी मीटर कौन बदलेगा, सर लिटर बदलेगा लीटर का रुड है लीटर बदलेगा एक decimeter बड़ाबर कितना centimeter बता चुके है यहां इतना बता चुके है 10 to the power कितना है plus 3 centimeter का hole कीव भी तुरद बताया है यानि कि आप decimeter क्यूब से question का centimeter में जाने के लिए का है सर मिलिली से सेंटिम्यत जाना है मिलीटर प्राप्त कर चुके हैँ अब सेंटिमेटरमें जाना है अगदम बहुत बढाएं बहुत बढा, आगे काओ क left चेलिए शकुते हटा दीजे आगे इसको हटा करके देखिए क्या आता है सर एक लीटर बरावर 10 पौर 3 क्योविक सेंटिमेटर है कितना लीटर चाहिए एक मिली लीटर चाहिए एक लीटर बरावर कितना है 10 पर पावर 3 मिली लीटर होता है एक लीटर बरावर बरावर कितना होगा 10 पौर प्लस 3 सेंटिमेटर पर क्योँ है यहाँ भी देखिए प्लस है यह प्लस कर देखिए सर यह कट गया सर यह कट गया एक मिली लीटर बरावर एक क्यूबिक सेंटीमिटर होता है यही चीज़ टीचर सब लिखते हैं आप रट न लीजिए आप कौन मना करता है कि नहीं रटने के लिए कितना सुन्दर बात बोला सर मिली लीटर से क्यूबिक सेंटीमिटर जाना है सर मिली लीटर से बरतन में जाना है बरतन का कोई रूलास तक नहीं बनाए कि बीच में कहीं चला जाए आप सिधा बरतन में जाए कि एक लीटर बरावर पहले मिलीटर बनाईए बना दिया सर अब मिली लिटर बन चुका है अब लीटर का रिस्ता बरतन से जोड़ देज़े देखिए लीटर का रिस्ता मिली लिटर से बना दिया लीटर का रिस्ता बरतन से बना दिया तो मिली लिटर का रिस्ता बरतन से बनी जाएगा हा सर एक लीटर बरावर देख लेज एक लिटर बरावर इतना कर दिया मिलिटर का 1 मिलिटर बरावर एक सेंटिमिटर की होगता है मीली लिटर 1 मिलिटर बरावर वन सी सी के बरावर लिखता है दुनिया क Stacy हो गया आज Bollum का concept मैंने दे दिया आपको जैसे भी मरोरना जैसे करना उतने काम कीजेगा खलिए याद रखिएगा कि अगर approval लिक्विड का प्रूलीम यहां से बनाना है अगर लिक्विड टू बर्तन गया लिक्विड टू बर्तन गया तो आपको रिस्ता एक लिटर बरावर वन डेसी मीटर से ही बनाना पड़ेगा clear समझ में आ गया यहां जो दिया एक मिली लीटर एक लीटर बरावर मिली लीटर कर दिये कर दिया एक लीटर बरावर एक डेसी मिटर कर दिये तो एक लीटर एक लीटर खतम होकर के मिली लिटर डेसी मिटर में गुच जाएगा अब मिली लिटर जब डेसी मिटर में गुच जाएगा तो डेसी मिटर को सीसी में बदलने में कितना दिर लगेगा कितना दिर लगेगा किलियर तो आपके दिमाग में सिनारियों क्या आ जाना चाहिए कुछ भी अधर क्वांटिटी यहां पर लीटर के रूप में दिया लीटर के साथ इसको रिस्ता पले जोड़ दिये किसके साथ जोड़ दियेगा लीटर के साथ रिस्ता जोड़ दिये इसके साथ लीटर का जोड़ा इसका जूट गिया एक बार लीटर को मिलीटर के साथ रिस्ता जोड दिया किसी अधर क्वांटिटी जब भी देगा यहां कुछ भी लीटर में तो लीटर के साथ रिस्ता जोड दिया एक दम जोड दिया एक बार लीटर को बरतन के साथ रिस्ता जोड दिया इसका मतलब लीटर बरतन में चला गया लीटर मिली लीटर में चला गया अब लीटर बरतन में गया लीटर मिली लीटर में गया इस उनों का रिस्ता जुटा की नहीं जुटा बहुत ही सुन्दर सथ बहुत ही सुन्दर कनवर्जन का तरीका था बेटा मैं बता दिया आपको अब आईए अब density के बारे में ध्यान दे सुनियेगा पहले आपको बहुत आंसर सीट बता देता हूँ तब आसान होगा इस glass में जो भी object अटने जा रहा है या जो भी liquid अटने जा रहा है liquid में बता रहा हूँ जो भी liquid अटने जा रहा है वो liquid यहां होगा अटना word यूज किया अटने जा रहा है occupy होने जा रहा है यहाँ occupy मारियेगा बहुत सुन्दर सुन जितना अटने जा रहा कितना मात्रा मास मास जितना अटने जा रहा तो amount उपर में रखेगा जितना अटने जा रहा है amount of किसका जो अटने जा रहा liquid liquid divide by जिसमें अटने जा रहा container volume का मतलब volume of container volume of container यहां होगा तब के दिमाग में mass by volume ने होना चाहिए जो अटने जा रहा वो density कलाता है जितना मात्रा अटने जा रहा वो liquid का mass होगा जिसमें अटने जा रहा वो volume का container होगा clear हो गया यह जो अटने जा रहा अटने जा रहा जा occupy होने जा रहा यह इंडिया है इंडिया है इंडिया में अटने कौन जा रहा population population number of persons तो sir density of कौन आदमी person जो अटने जारा person कितना अटने जारा यहां संख्याम होगा number of persons number अवहां मास होगा यह number of persons होगा और भी बोलूं के इंडिया में बरतन हो गया इंडिया यां कॉंटेनर हो गया इंडिया बोलूं आफ इंडिया करो गया समझ गया एकडम ध्यान से समझ येगा अब आगे फिजिक्स में बुलेगा कि यह माल ले जाए कोई कॉंटेनर है अब देखें यह यह जो यह density of person हो गया density of person हो गया person की density हो गई यहां liquid की density हो गया अब देखें यह container एक नया है इसमें हम energy बर्द है energy बर्द है energy अब यह क्या है बात की बात मैं sense बता रहा हूँ energy बर्द हो भर दिया मैंने इसका मतलब यह जो density होगा जो भरने गया जो occupy होने गया यह energy लिख रहे है जितना energy की ताकत है ताकत है सुनते जो energy की ताकत किस किस तर्में सर सुनिए यहां energy भरने ज़रा कितनी energy occupy हो गया भरने गया कौन भरने गया energy energy बर्द है अब पर unit क्या किसमें भरने गया बर्तन तो देखें यह होगा volume of the container जिसमें energy भरने गया कौन भरने गया कौन भरने गया liquid की मात्रा यहां पर energy यहां भरने गया energy यहां भी liquid ही है यहां भी person ही है यहां भी person ही है पर यहां energy आपको भरने गया भी volume के बर्तन में volume of the container हो गया इसको काते है बिटा energy density कि अगया यह कि पर संट का टेंसटी हो जो अटने गया जो अक्यूपाय करने के लिये रहा वो डेंसटी का लाता है अब आप बोलते हैं कि अब आरे साथ बुलिएगा इन भी भोल्यूम कॉंटेनर भी भोल्यूम कॉंटेनर क्या हो भी भोल्यूम कॉंटेनर में देख लिए यह वाटर लिक्विड है पार यूनिट भोल्यूम में वन वन जहां करोगे जब याद रखना फिजिक्स में बहुत दिक्कत होता है बच्चों को किमिश्टी में अगर एक बना दोगे यह एक नीचे चला जाएगा यह एक जैसे बनाए जिसको एक बनाओगे वह amount वह वह जिसको एक बना रहाए वह नीचे चला जाता है नीचे तो क्या बोलोगे एक भॉल्लूम के बरतन में जितना एमांट अप लिक्वीड या वाटर आठता है आठता है या लिक्वीड का डेंसिटी होगा क्योंकि लिक्वीड अठने गया है बोलिए इसलिए बोला गया कि मास पर भॉल्लूम लेकिन आपको यह लंगवे जो मैंने बोला है उसको लिखेगा अब बुक लिखता है पर यूनिट भॉलूम में इन पर मने एक यूनिट मने भी एक इन पर यूनिट भॉलूम एमांट ओफ वाटर देखलो एमांट ओफ वाटर निकला एमांट ओफ वाटर अक्यूपाई इज नोन एज अक्यूपाई इज नोन एज नोन एज डेंसिटी का लाता है बेटा डेंसिटी का लाता है आज के बाद डेंसिटी को इसी टर्म में या रखोगे एक बार और रिकॉल एक मिनट के लिए कर दता हूं जो अटने गया है जैसे यहां लिक्विड अटने गया है वो डेंसिटी कलाएगा जितना अटने गया है वो मास कलाएगा मास अप लिक्विड जिस कॉंटेनर में अटने गया है वो भूलूम अप कॉंटेनर होगा volume of container होगा यहाँ chemistry physics बोलता है कि electron की density बताओ लड़का फस दाता है गहरे चीजों में electron की density बताओ electron density बताओ कितना होगा अब लड़के के दिमाग में ही नहीं है कि यह क्या कालाता है जहां रहे density concept मेरा लगा दो सब question स्वा क्या हुआ सर इसका मतलब electron अटने जा रहा तो density कर दो electron person के तरह ही तो है यहां कर दो number of electrons number अटने जा रहा number of electrons यहां क्या हुआ per unit volume of wire wire होगा सा wire में electron रता यह wire है सा यह wire cylindrical होता है इसमें electron रहते हैं भाईया electron रहते हैं तब बोलो मेरे साथ per unit volume of wire में in per unit volume how much amount of the electrons occupy there is called density of electron density of electron अब density का कोई भी word कभी भी बोल दिया किसी कभी density तो आपको सीरा बोलना है कि density रो लिखते हैं जो अटने जा रहा है उसको यहां लिखते हैं बराबर जितना amount अटने जा रहा वो यहां लिखते हैं किसका जो अटने जा रहा उसका amount और बरतन का volume नीचे लिखते हैं अब बरतन जैसा मिलिया यहां बरतन wire के रूप में मिला यहां बरतन बरतन के रूप मिला यहां बरतन आपको मिला container के रूप में यहां बरतन मिला इंडिया का भोलूम के रूप में, सिलिंडिकल के रूप में मिला, सिलिंडिकल के रूप में मिला, के लियर तो यह आपका density का concept था, और अभी तो unit मैंने बताया नहीं है, बट मैं बता देता हूँ, कि mass अगर आप gram लोगे, अब भोलूम centimeter into container, container मैं बता चुक होगे, gram per cubic centimeter थीन बार आजाएगा, density का unit तो आपका यही होगा, gram per cubic centimeter, clear होगया, यह density का पुरा सिनारियो था, जो मैंने आपको nature से जोड़ करके बता दिया, temperature concept आप सेखे, क्या-क्या बता दिया था concept में, sir, volume concept आपने बता दिया है, ठीक है, density concept भी आपने बता दिया है, आज है temperature concept, temperature हमें measure करनी है, temperature measurement, कौन करेगा, temperature is measured by an instrument non-age, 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 thermometer, thermometer होता है, थर्मोमीटर का measurement करते वक्त, ये scale को ध्यान में रखना पड़ता है, scale, तो एक आता है temperature scale बेटा, temperature scale, ये क्या है, degree Celsius है, जिसको degree centigrade भी लिखते है, Kelvin लिखते हैं, Kelvin में degree नहीं लिखा जाता है, याद रखना, Kelvin को के लिखा जाता है, एक डिगरी फारेन हाइट, डिगरी फा, रेन हाइट है, हे इसको degree फारेन हाइट ऐसे लिखा जाता है, ये तीन temperature scale आपके syllabus में है, अब thermometer जो मेजर करता है, ज्यांद सुनना क्या मैं बोल रहा हूँ, thermometer दो ही state किसी भी, किसी भी इनसान का, पार्टकिल का, एटम का, मोलिकुल का, आयन का, जिसका भी temperature अगर मेजर करेगा thermometer, तो दो ही state का मेजर करता है, कौन-कौन, सर एक freezing point, यह freezing point है, point है, FP जिसको लिखा जाता है, ये मेजर करता है, इसके नीचे अगर जाओगे, तो state change हो जाएगा, state change हो जाएगा, अब बताओ, इनसान का temperature मेजर करने के ले गया, और उसका अवस्थाई खो दे, death कर जाए, मर जाए, तो temperature क्या करेगा, उस इनसान का temperature लेकर, nicer, एकदम सही बात, इसका मतलब freezing point के नीचे, below जाने पर, जब state change हो जाएगा, अवस्था खो दे, तो फिर हम क्यों मेजर करने जाएगे वाँ, हमको तो existence जिसका temperature बोडी का मेजर करना है, बोडी जहां तक exist करती है, जहां तक जिन्दा रहती है, उतने तक का मेजर temperature आपका thermometer करेगा, एक काता है boiling point, BP, boiling point, अब boiling point को भी मेजर करता है, बोडी का temperature boiling point तक जाता है, इसके उपर भी जाओगी, या इसके उपर जाओगे, तो क्या होगा, अवस्थाप खोदेगा, इसके उपर जाके करोगी क्या होता अवस्थाप खोदेगा, जिस बोडी का temperature लेने के लिए जा रहे हो, वोडी समाप्त होगे, इसका मतलब, thermometer इसी दो इस्टेट का measurement करता है, एक freezing point, एक boiling point, क्लियर बात, यह याद रखिएगा, अब यहाँ पे यह तीनों scale जो है, का boiling point और freezing point आप लिखिए, उसके बाद, इस तीनों के विच में आपस में inter-relacency था, तो लिखा जाए दिखो दिखता हो, लिखता हो, सर, तीन vertical line ड्रॉ किजिए, scale ड्रॉ करने के लिए, किया, तीन vertical line ड्रॉ किया, सबसे नीचे में, हम यहाँ, freezing point लिख दिए, freezing point, इसके below जाने की ज़रत नहीं है, क्योंकि यहाँ से state change कर जाएगा, सबसे उपर पार्ट में चले जाएगे, जी सर, इसके, यह boiling point डागया, यहाँ boiling point, BP, यहाँ भी BP आया, यह भी BP है, तीन scale, vertical, इस तीन scale के बारे में कहा जा रहा है, अग, water को लेकर, यह experiment किया गया, असाम लगेगा, water का freezing point, zero degree centigrade, इसके below जाओगे, तो ice बन जाएगा, कोई फाइदा नहीं है, जाना ही नहीं है, इसके उपर जाओगे, तो भेपर बन जाएगा, कोई लेना देना नहीं है, अवस्था चेंज होगे, जाना ही नहीं है, hundred तक जिन्दा, यह division आपका, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen point, dot dot hundred तक division किया गया, equal division, अब यह बीच में, पक्का बीच में चले जाओ, यह scale है किसका, degree centigrade का, स्तिसी के बन लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, degree centigrade तो, degree तो लिख दो, centi है, देखो, degree Celsius का, या centigrade का scale हुआ, देखो, scaling किया हुआ है, इसी scaling को, thermometer मेजर करता है, इसका बताइए, सर, freezing point, Kelvin में, यहाँ Kelvin लिख दीजे, यहाँ Fahrenheit, degree Fahrenheit, F लिख देता हूँ, यहाँ, 273 Kelvin होता है, यानि, 0 से बढ़के 273 है, नीचे नहीं किया है भी या, नीचे मत जाना, यह line है, यहाँ जगह नहीं है, तो मैं लिख रहा हूँ, 273, 100 यह 273 जोड़ा गया है, 0 में, तब 273 हुआ, यहाँ भी 273 एड कर भीजे, यहाँ कितना हुआ, 373 Kelvin आगया, boiling point, Kelvin में, water का, clear, यहाँ freezing point, सर, 32 degree Fahrenheit अता है, हाँ, degree Fahrenheit कर भीजे, freezing point, नीचे लिख दिया, इसके नीचे नहीं जाना है, यहाँ, सर, 212 होता है, degree Fahrenheit, याद रखेगा, एक एक टर्म में बता रहा हूँ अब, degree Fahrenheit, यहाँ भी division, 100 का ही होता है, कैसे समझा, यहाँ कैसे समझा, 100 मैनस 0, division पता 100 का, 370 में 273 मैनस करोगे, 100 आजागा, इसका मतलब यहाँ भी 100 का division, यहाँ, 212 में 32 को माइनस करोगे, अगर, 180 का division आजाएगा, यह 180 का division, यहाँ से यहाँ तक, BP से, freezing point के बीच में, आपको 180 का division है, बस यह याद रखेगा, अब क्या हुआ, अब यहाँ से इसको मिट आईए, अब relationship बना रहा हूँ, relationship, सबका relationship बना रहा हूँ, किसका किसका, degree Celsius, Kelvin और Fahrenheit, degree Celsius, Kelvin और Fahrenheit का relationship आपस में, देखे, relationship कैसे बनता है, आराम्स, पाले C लिग दिए, फिर K लिग दिए, सर, फिर F लिग दिए, लिग दिया, इसमें सब में माइनस कर दिजए, आफ पी किजए, क्या हूँ सर, सर अभी first chapter पढ़ रहा है, क्या हूँ मत बोलिए, सब पढ़िएगा thermodynamics में, BP और F P को माइनस किजए, F P को माइनस किजए, बेटे मैं बार बार बोल रहा हूँ कि अगर ये पढ़ लिए न, एक एक टर्म, किसी coaching संस्थान में लाखो रुपिय देने की जरूत में बढ़े गया, कहीं जाने की जरूत में है, अराम से पढ़िए, अराम से नोट किजए, आप सब कुछ आपको मिलता रहेगा, K माइनस F P, divide well, BP माइनस F P आएगा, अराम से, ये relationship बन रहा है सा, भारेनाइट, F P आएँ किजिए, या BP माइनस F P किजिए, हो गया, अब एक एक करके भर दिजिए या, जितना data है, C माइनस F P आएँ 0 है, 0 है, BP 100, माइनस 0, इक्वल टू अब, सम्मे इक्वल टू करिलेशन है, इक्वल टू डालिया, के निकालना है, माइनस F P 273, BP 373, minus F P 273, F minus, F P F का 32, BP 212, minus 32, देगे आपस में रिलेशन बनगा, देगे खुब्सुरत रिलेशन आएगा, C by 100, K minus 273 by 100, इक्वल टू, F minus 32 by 180, अब यहां से नोट पैंट ध्यान देना, एक डम ध्यान दिजेगा, मान लिया जाए, किसी स्टूडेंट को चाहत है कि हम भी टेंपरेचर इसकेल बनाए, सुनते जाए, टेंपरेचर इसकेल बनाए, मान लिया जाए, कि कोई रवी नाम का लड़का है, तो आर उसका स्केल मान ले, रवी, फारेनाइट साइंटिस्ट का नाम, केल्विन साइंटिस्ट का नाम, सेंटिग्रेट या सेल्सियल साइंटिस्ट का नाम, रवी साइंटिस्ट का नाम, जिस body का temperature measure करने के लिए जाएगा उसका Fp पता है जिस body का temperature measure करने के लिएगा उसका BP पता है उपर जाना ही नहीं है तो तो आवस्था खो देगा यहां क्या जाएगा वेपर बन जाएगा तो आवस्था खोने के लिए थुड़ी के लिए मेचर करने के लिए मरी जाए यहां म minus fp तो पता नहीं है भर देंगे जो बच्छा बुलेगा रभी बुलेगा रभी बुलेगा कि fp मेजर कर दिया है भर दीजेगा ना प्रसर बीपी भी पता नहीं है जब मेजर करके बूलेगा कि भर तो यहांद भर दना लाके माइनस एप पी आ गया इसका अब लग कोई स्ट्वेंट का भी पूछा थम तयार है अभी इसको हटा दीजे क्योंकि इसका डाटा पूरा नहीं है अब यह कनवर्जन में चला गया कि सेंटिग्रेट केल्विन में सेंटिग्रेट फारेनाइट में कैसे बदलोगे केल्विन को फारेनाइट में फारेन को केल्विन में कैसे बदलोगे एक दुसरे का कनवर्जन हो गया अब यहां से 100, 180 20 से डिवाइट करो 25 जा 100 हो गया के माइनस 273 5 आ गया एप माइनस 32 बाय 9 आ गया वहां तो डाटा नहीं है इसलिए उसको छोड़ो डाटा आएगा तब कर देना हो गया यह हो गया रिलेशनसी पापस में कनवर्जन का आज के बाद फिजिक्स और केमेश्टी में सेंटिग्रेट को केल्विन केल्विन को फारेनाइट केल्विन केल्विन को सेंटिग्रेट में कनवर्ट करना हो हम इसी फर्मॉलाब करेंगे कौन सब बोलो सी बाय फाइब बराबर के माइनस 273 बाय फाइब आफ मानस 32 बाय नाइट अब देखिया आपको तेन्थ लेबन पर क्या बताया गया होगा केल्विन जब दोगे तो 273 प्लस सेंटिग्रेट को जोड़ देना डिग्री सेंटिग्रेट जितना दिया होगा उसमें जोड़ देना या टी डिग्री सेंटिग्रेट लिखा हो यानि डिग्री सेंटिग्रेट जितना दिया होगा उसमें जोड़ देना कितना 213 यह इसी रिलेशन से आया हुआ है देख लेजे आजाएंगा C by 5 equal to k minus 273 by 5 5 5 करसी लोगे हैं C equal to k minus 273 k equal to 273 plus centigrade देखें centigrade भरो हुएंगे देखो centigrade आगे जितना centigrade है भरदना टीडीडी centigrade भरदना जितना है 273 में आइड करना केरविल पहुएंगे इसी फर्मुला को याद रखो एक फर्मुला और बताया होगा centigrade और Fahrenheit के बीच में C by 5 होता है F minus 32 by 9 होता है बोला C अगर पता लगा ना हो Fahrenheit के बीच में 5 उपर चला जाएगा by 9 हो जाएगा F minus 32 आजाएगा ऐसे किसी भी फर्मुला को याद रखने की अब जरुरत नहीं है आप मेरे साथ इस फर्मुला को गुन गुन आओ दुनिया में कोई भी कनबर्जन आजाएगा ये सब चीज़ें करने की जरुरत नहीं है यह आपको पढ़ना है C by 5 इकल तो K minus 273 by 5 आएफ माइनस 32 by 9 क्लियर समाप ये था कॉंसेप्ट अब आएए क्या कोस्टन पूस्ता है हलकी सी बात केमिस्ट्री में केमिस्ट्री में आप पहले बोलों केमिस्ट्री का निकालो उसके बाद देखो के टेंप्रेचर कॉंसेट्ट क्या दिया हुआ है इसमें टेंप्रेचर कॉंसेट्ट में हम किताब निकाल करके रखे हुए हैं यहां पर बोला कि इसको एक टेंपरेटर में कर्णबर्ट कीजिए एक इस जगह पर इसका लेट फारे नाइट में कितना होता है सुनते जाए उसको केल्विन में कर्णबर्ट कीजिए और किसमें सेंटेटिरेटमें करनवर्ट कीजिए तब सर ऊपर है तो आद्वी यहां पर जिंदा रहता है याद रखेगा फारे नेटमें बी-पि यहां पना होगा से उपर अवस्था खोदेचा शलकने इनसान दिगरी फारेनाइट, 98.6, 98.6 दिगरी फारेनाइट, यादर होता है, Maximum, Maximum existence, Temperature, human body का, 98.6 दिगरी फारेनाइट, फारेनाहाइट में, human body का temperature measure होता है, soul low, मुलेकुल का एटम का केल्विन और सेंटीग्रेड में इनसान का टेंपरिचर फारेनाइट में में जर होता है इसको तो याद रख लेजे 98.6 डिग्री फारेनाइट अब हम फर्मूला जो बताये थे केल्विन करोगे तो आ जाएगा केल्विन जो आया हुआ है आपके बुक में दिया हुआ है 310 केल्विन आता है इसी को केल्विन में करोगे 310 केल्विन आएगा चेक करके देख लेना और 37 डिग्री सेंटिग्रेट इनसान का टेंप्रेचर मैक्सिमम यहां यहां दिया हुआ है ना 37 डिग्री सेंटिग्रेट फारेनाइट में रखो सेंटिग्रेट में कर्वर्ट हो जाएगा तर करके दिखाईए C by 5 F minus 32 by 9 C निकालना है 37 डिग्री सेंटिग्रेट किसका 98.6 तो C by 5 रख दो फारेनाइट में 98.6 है 98.6 है तो 98.6 minus 32 by 9 क्या है अब यह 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 .6 आएगा आठ में दो गया 6 आएगा नौ में तिर गया चो आएगा 66.6 ठीक ठाक है जीरो शीक्स जीरो आठ में दो गया चो नौ में तिर गया चो बाए 9 आगया सी बाए 5 आगया अब सी बराबर 5 उपर चले जाओ एंटो 66.6 बाए 9 देख लो यह कितना होगा 30 करके देख लो ना इसको हटाओ तेन आया 5 टू जा एकदम यहां बताओ 3 3 3 3 99 से 3 3 3 कर करो 9 3 जा 27 दसनों 13 में साथ गया चो नो सते 63 63 खतम सा यह हो सकता है कट गया आओ 9 से डिवाइट कर लेना 37 डिगरी सेंटीगरेट आ तो गया 37 डिगरी सेंटीगरेट सर जी हार कुछ प्रूफ है हार चीज़ें आपको मिल रही है अराम से पढ़िए ठीक ठाग